नमस्कार, मैं हूं गायत्री और आप देख रहे हैं यूके न्यूज एक्सप्रेस। चलिए जल्दी से जान लेते हैं पहाड़ की दिन भर की सारी बड़ी खबरें। उत्तरकाशी टिहरी सीमा पर करीब साढ़े चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर स्थित सहस्त्रताल ट्रैक पर गए बाईस ट्रैकर के साथ एक बड़ा हादसा हुआ। बाईस सदस्यों की ट्रैकिंग दल खराब मौसम की वजह से रास्ता भटक गया। खराब मौसम और ठंड की वजह से कई ट्रैकर्स की तबीयत बिगड़ने लगी और फिर ट्रैकिंग दल के पांच सदस्यों की मौत हो गई। सहस्त्रताल ट्रैकिंग रूट पर फंसे दूसरे ट्रैकर्स के लिए वायुसेना की मदद से सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया गया और सभी को हेलीकॉप्टर से एयरलिफ्ट कराया गया। उत्तरकाशी प्रशासन के मुताबिक बाईस सदस्यों वाले ट्रैकिंग दल में कर्नाटक के अठारह और महाराष्ट्र का एक व्यक्ति शामिल था, जबकि तीन स्थानीय गाइड थे। सभी उनतीस मई को सहस्त्रताल के ट्रैकिंग अभियान पर रवाना हुए थे। सात जून को सभी को वापस लौटना था, लेकिन मंगलवार को आखिरी कैंप से सहस्त्रताल पहुंचने के दौरान मौसम खराब होने से दल रास्ता भटक गया। rudraprayag जिले में मदमहेश्वर घाटी में एक यात्री के पहाड़ी से गिरने की खबर सामने आई है। फौरन यात्री को एयरलिफ्ट किया गया और एम्स ऋषिकेश पहुंचाया गया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। घायल यात्री की उम्र पैंतालीस साल है और वो पश्चिम बंगाल का निवासी है। पुलिस के मुताबिक यात्री सुबह मदमहेश्वर में दर्शन के बाद बूढ़ा केदार ट्रैक की ओर जा रहा था। उसी दौरान पैर फिसला और वो पहाड़ी से नीचे गिर गया। यात्री के दोनों पैरों में कई फ्रैक्चर हुए हैं, लेकिन हालात खतरे से बाहर है। kedarnath dham से पुलिस और श्रद्धालुओं के बीच विवाद की खबर सामने आई है। पुलिस का दावा है कि kedarnath मंदिर के वी I P gate से दर्शन के लिए जबरन घुस रहे यात्रियों के एक दल को उन्होंने रोका तो उन्होंने हंगामा कर दिया। पुलिस के मुताबिक वी I P दर्शन पर दस जून तक रोक है, लेकिन श्रद्धालु नहीं माने और वी I P gate से जबरन घुसने की कोशिश की। वहीं श्रद्धालुओं का आरोप है कि पुलिस वालों ने उनके साथ बदसलूकी की और धक्का भी दिया। इसके बाद श्रद्धालुओं के साथ कई तीर्थ पुरोहितों ने भी पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की। विवाद बढ़ा तो rudraprayag के एस पी विशाखा अशोक भदाणे ने अब इस पूरे मामले की जांच के आदेश दिए हैं। वहीं बद्रीनाथ kedarnath मंदिर समिति भी सी सी टी वी फुटेज के आधार पर मामले की जांच की बात कह रही है। प्रशासन के सख्त अभियान के बावजूद kedarnath में नहीं रुक रहा है हेलीकॉप्टर टिकट का फर्जीवाड़ा। kedarnath यात्रा हेली सेवा के नाम पर श्रद्धालुओं को लगातार ठगी का शिकार बनाया जा रहा है। पुलिस की मदद से महाराष्ट्र का एक श्रद्धालु परिवार ऐसी ही ठगी का शिकार होने से बचा। श्रद्धालुओं के मुताबिक kedarnath dham में दर्शन के बाद वापसी में उन्होंने हेलीकॉप्टर टिकट कराने का सोचा। ऑनलाइन सर्चिंग में एक व्यक्ति से संपर्क हुआ, जिसने करीब तीन लाख रुपए में टिकट करवाने की बात कही। टिकट का सैंपल भी भेजा, फिर पेमेंट करने पर जोर देने लगा। शक होने पर तीर्थयात्रियों ने kedarnath में तैनात पुलिस वालों से पूरा मामला बताया और इस तरह ठगी से बच गए। उत्तराखंड में लगातार तीसरी बार पांचों लोकसभा सीट जीतने पर bjp में जश्न का माहौल है। राजधानी देहरादून समेत प्रदेश भर में bjp के नेता और कार्यकर्ता जश्न मना रहे हैं। cm dhami इसे पीएम मोदी की मजबूत लीडरशिप का नतीजा बता रहे हैं, तो पार्टी के तमाम नेता भी कह रहे हैं कि मोदी की अगुवाई में तीसरी बार देश और प्रदेश तेजी से आगे बढ़ेगा।
वहीं कांग्रेस के अंदर मायूसी पसरी हुई है। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष करण मारा कह रहे हैं कि उन्हें तकलीफ है कि पहाड़ के लोगों ने अंकिता भंडारी से अन्याय करने वाली और बच्चों पर लाठीचार्ज करने वाली bjp पर भरोसा जताया है। खबर है कि कांग्रेस उत्तराखंड की पांचों सीटों पर मिली करारी हार की समीक्षा करेगी और रिपोर्ट हाईकमान को भेजेगी। पौड़ी गढ़वाल लोकसभा सीट पर bjp के अनिल बलूनी से हार के बाद कांग्रेस के गणेश गोदियाल ने वीडियो संदेश जारी किया है। वीडियो में गोदियाल कहते दिख रहे हैं कि अब वो संसद में अंकिता भंडारी की लड़ाई नहीं लड़ पाएंगे, लेकिन सड़कों पर उतरकर अंकिता को न्याय दिलाने के लिए लड़ते रहेंगे। इस वीडियो में गोदियाल का टिकट देर से मिलने का दर्द भी झलका।
साथियों, मुझे दुख है इस बात का कि मैं सोचा मैंने सोचा था कि मैं संसद में जाकर अंकिता भंडारी मामले में दोषियों को सजा दिलाऊंगा। मैं उस चीज़ को अब सड़कों पर ही लड़ पाऊंगा। मैंने सोचा था कि मैं अग्निवीर योजना को समाप्त कराऊंगा, लेकिन उस बात के लिए मैं सिर्फ सड़कों पर ही लड़ पाऊंगा। और राजनीति संघर्ष का दूसरा नाम है, हम इस संघर्ष को करते रहेंगे।
गढ़वाल सीट पर गणेश गोदियाल ने bjp के अनिल बलूनी से डेढ़ लाख से ज्यादा वोटों से चुनाव हारा है। गोदियाल ने भी अनिल बलूनी को जीत की बधाई दी है। उत्तराखंड में बावन हजार वोटर ने किया है नोटा का प्रयोग। अल्मोड़ा में सबसे ज्यादा तो हरिद्वार में सबसे कम वोटरों ने नोटा दबाया। ये जानकारी सभी लोकसभा चुनाव सीटों के नतीजे घोषित होने के बाद निकलकर सामने आई है। चुनाव आयोग के मुताबिक प्रदेश भर में इस बार कुल बावन हजार छह सौ तीस मतदाताओं ने नोटा यानी कि नन ऑफ the above का प्रयोग किया। अल्मोड़ा में सबसे ज्यादा सोलह हजार छह सौ सत्तानवे मतदाताओं ने नोटा का बटन दबाया। गढ़वाल में ग्यारह हजार दो सौ चौबीस, नैनीताल में दस हजार चार सौ पच्चीस, टिहरी में सात हजार चार सौ अट्ठावन और हरिद्वार में छह हजार आठ सौ छब्बीस मतदाताओं ने नोटा का प्रयोग किया है। खास बात यह है कि केवल ई वी एम ही नहीं बल्कि पोस्टल बैलेट में भी नोटा में मत निकले हैं। विश्व पर्यावरण दिवस पर cm dhami ने पौधारोपण कर प्रदेशवासियों को पर्यावरण संरक्षण का संदेश दिया। धामी ने अपनी पत्नी गीता के साथ देहरादून में सहस्त्रधारा हेलीपैड के पास सिटी पार्क में कई प्रजाति के पौधे लगाए। सीएम ने कहा कि पर्यावरण संरक्षण में उत्तराखंड वासियों की अहम भूमिका रही है। सरकार समृद्ध जैव संसाधनों के संरक्षण के प्रति प्रतिबद्ध है, लेकिन हमें सामूहिक रूप से प्रकृति के संरक्षण की दिशा में भी चिंतन करना होगा और मिलजुल कर पर्यावरण बचाने के लिए काम भी करना होगा। उत्तराखंड में मई महीने में तेवर दिखा चुकी गर्मी जून के पहले हफ्ते में थोड़ी राहत दे रही है। तेज गर्मी के बीच बुधवार दोपहर बाद प्रदेश में मौसम ने करवट बदली। यमुनोत्री धाम समेत आसपास के क्षेत्रों में आंधी तूफान के साथ बारिश शुरू हो गई। टिहरी जिले के प्रतापनगर और घनसाली में भी तेज बारिश हुई है, तो वहीं धनौल्टी में तेज बारिश के साथ ओले गिरे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक पहाड़ी जिलों के अलावा मैदानी जिलों के कई हिस्सों में भी बारिश का अनुमान है। पचास से साठ किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी, जिससे गर्मी से राहत मिल सकती है।
हल्द्वानी के बेटे अक्षत पंगरिया ने किया है कमाल। अक्षत ने मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट यूजी दो हज़ार चौबीस में सात सौ बीस में से सात सौ बीस अंक हासिल किए हैं। इस तरह अक्षत की नीट यूजी दो हज़ार चौबीस परीक्षा में निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंटाइल आई है। अपने पहले ही अटेम्प्ट में अक्षत ने ये उपलब्धि हासिल की है। अक्षत शुरू से ही मेधावी छात्र रहे हैं। हाई स्कूल की परीक्षा में अक्षत ने सत्तानवे परसेंट और इंटर की परीक्षा में छियानवे परसेंट अंकों के साथ पास किया था। ग्यारहवीं की पढ़ाई के साथ ही अक्षत नीट की तैयारी में जुट गए थे। अक्षत के पिता सी एच सी किच्छा में डॉक्टर हैं। इस साल की नीट यूजी परीक्षा में चौदह लड़कियों और तिरपन लड़कों यानी कि कुल सरसठ छात्रों ने निन्यानवे पॉइंट नौ नौ परसेंटाइल के साथ रैंक वन हासिल की है। तो इस बुलेटिन में हमने आपको दी उत्तराखंड की कई अहम और जरूरी खबरें। फिलहाल के लिए इतना ही। उत्तराखंड की ऐसी ही अहम खबरों से हम आपको रोज रूबरू करवाते रहेंगे। आप जुड़े रहिएगा Shresth Uttarakhand के साथ।